Friends and very warm welcome to Chicky's biology another video In this video today we will discuss about क्या CMACD course के बाद injection लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं यह जो question था यह बहुत सारे followers का बहुत सारे subscribers का मुझे पिछले कहीं दिन से आ रहा था और इसी question का आज मैं आप लोगों को एक appropriate answer यहां पे दूँगा और आप लोग मेरे साथ में इस वीडियो में starting से लेके end तक connect जरूर रहें Friends यह जो आप लोगों का course होता है यह आप लोगों का 18th month का यह course होता है और इसमें जो है आप लोग 6 month की वहाँ पे internship करते हैं और जब यह internship आप लोग करते हैं 6 month की तो यह आप लोग किसी भी government और private hospital से करते हैं और during this internship आप लोग injection लगाना वहाँ पे सीखते हैं या उसकी जो knowledge होती है उसको आप लोग वहाँ पे gain करते हैं चीव करते हैं आप लोग blood pressure measurement वहाँ पे सीखते हैं आप लोग जो है status कॉप से कैसे patients को वहाँ पे diagnose करना यह सीखते हैं blood transfusion आप लोग महाँ पे सीखते हैं और नाड़ी कैसे देखनी है यह आप लोगों को महाँ पे सिखाया जाता है इसके साथ में plaster कैसे किया जाता है यह आप लोगों को सिखाया जाता है यह orthopa part है उसके बाद medical instrumentation की knowledge आप लोगों को दी जाती है और कैसे किसी patient को medicine prescribe करनी है यह आप लोगों को महाँ पे सिखाया जाता है और IV fluids से कैसे inject किया जाते हैं किसी भी एक patient को तो यह भी आप लोगों को महाँ पे इसकी भी knowledge जो है वहाँ पे दी जाती है तो यह सभी आप लोगों को महाँ पे सिखाया जाता है तो यह इसलिए सिखाया जाता है जिससे कि आप लोग इसको in future वहाँ पे apply करें patients के उपर आप लोग इसको apply करें तो इसका सीधा सीधा मतलब यह है कि आप लोग जो है injection भी लगा सकते हैं after CMCD course आप लोग IV fluids भी वहाँ पे तो यह सब कुछ जो है आप लोग वहाँ पे कर सकते हैं और आप लोगों को इसकी full authority होती है और यह जो course है इस course को Honorable Supreme Court of India ने permission दी है और इसको WHO से भी जो है माननेता मिली होई है तो आप लोग जो है injection रगा सकते हैं इस course को करने के बाद और आप लोग IV fluids जो है वो patients को वहाँ पे inject कर सकते हैं वो आप लोग लगा सकते हैं और इस course के दोरान जो है आप लोग बहुत सारे subjects की भी study करते हैं इसमें human physiology, human anatomy और आप लोगों का medicine और other बहुत सारे subjects जो हैं आप लोगों को पढ़ाय जाते हैं या आप लोग उनकी study महाँ पे करते हैं तो यह question बहुत स इसे वीडियो से related अगर आप लोगों का कोई question है कोई query है या आप लोगों के mind में कोई doubt है तो आप लोग उसको वीडियो के नेचे comment box में जुरू टाइप करें So thank you friends, thank you for watching and do subscribe the channel for a